Hi friends, welcome to Abida's kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं Vegetable Pan Cake, जिसमें हम डालेंगे खूब सारी सब्जियाँ, जिससे हमारा Pan Cake बनने वाला है बहुत ही कलरफुल। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे हम सबसे पहले अपनी वेजिटेबल्स देख लेते हैं। तो मौसम की जो भी आपको सब्जियाँ मिलें वो सभी सब्जियों को आप बारीक बारीक काट कर ले लीजिए। और ये मैंने एक कटोरी चावल जिसे हमने तीन से चार घंटे के लिए भिगो दिया था उसे ले लिया है और उसको ही हम बैटर के लिए यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने मिक्सी जार ले लिया है और इसमें हम अपने मटर डालेंगे और इनको थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। और यहाँ मैंने अब चावलों को पीसने के लिए मिक्सी जार में ले लिया है, तो इन्हें हम बारीक पीस लेंगे और इनका बैटर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, अब इसे हम एक बड़े बाउल में निकाल लेते हैं। तो इस बैटर को हमें और पतला करना है। देखिए, ये मैंने पानी मिलाया है इसमें, थोड़ा सा पानी और लगेगा, अभी भी ये बहुत गाढ़ा लग रहा है, तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और डाला है। तो ये इतनी कंसिस्टेंसी इसकी ठीक है। अब हम इसमें अपनी वेजिटेबल्स को ऐड करेंगे। तो अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। ये मैंने इसमें हाफ़ टी स्पून काली मिर्च ली है और ये वन टीस्पून इसमें मैंने नमक लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। इनको मिक्स कर लेंगे हम।
तो बैटर हमारा तैयार हो गया है। चलिए इसे Pan Cake बनाते हैं। तो यहाँ मैंने तवा ले लिया है नॉन स्टिक, इसे गर्म करने के लिए रख देंगे। तो तवा गर्म हो चुका है। अब इस पर हम थोड़ा सा पहले तेल लगा लेंगे। तो जैसे ही हमारा बैटर एक साइड से पक जाएगा, ये देखिए ये अपने आप ही छोड़ देगा तवे को और हम इसे आराम से पलट देंगे। तो देखिए एक साइड से तो ये कितना अच्छे से सिक के तैयार हो चुका है। तो पीछे की साइड से भी हम इसे गोल्डन फ्राई होने तक सेक लेंगे। तो लीजिए हमारा Pan Cake दूसरी तरफ से भी बहुत अच्छे से सिक गया है और क्रिस्पी हो गया है। तो इसे अब हम निकाल लेंगे और ऐसे ही हम अपने सारे Pan Cakes को सेक लेंगे। तो लीजिए हमारे सभी Pan Cakes बनके तैयार हैं। आप इसे सुबह की चाय या शाम की चाय के साथ नाश्ते की तरह सर्व कर सकते हैं।